हेलो एवरीवन, जोहार आप सभी को। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Jharkhand High Court द्वारा नई एक vacancy जारी की गई है, इसके बारे में। क्या है ये vacancy, कौन-कौन से लोग इसमें भर सकते हैं फॉर्म, कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे और इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आप सब देख सकते हैं ये है Jharkhand High Court की vacancy और एडवर्टीजमेंट नंबर है zero one A C C T S दो हज़ार चौबीस। और ये जो vacancy है ये है आपका assistant के लिए Jharkhand High Court, मतलब high court of Jharkhand Ranchi में, ठीक है। अगर टोटल सीट्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें टोटल सीट है अनरिजर्व के लिए बाईस सीट, फिर एससी के लिए छः सीट, एसटी के लिए चौदह सीट, बीसी वन के लिए चार सीट, बीसी टू के लिए तीन सीट और ईडब्ल्यूएस category के लिए टोटल है छः सीट। तो इस तरीके से कुल मिलाकर हो जाते हैं पचपन सीट, ठीक है। कुल पचपन सीटों पर vacancy जो है निकाली गई है Jharkhand High Court के द्वारा assistant पद के लिए। बात करते हैं अगर हम लोग आगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट जो शुरू होगा वो होगा बीस दो दो हज़ार चौबीस। ये डेट ध्यान रखिएगा, बीस दो दो हज़ार चौबीस से इसका फॉर्म जो है वो भराना शुरू हो जाएगा और ये चलेगा लगभग एक महीने, मतलब बाईस तीन दो हज़ार चौबीस तक इसका फॉर्म जो है ये भरा जाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये डेट ज़रूर याद रख लेंगे और इसके बीच में आप लोग फॉर्म भर देंगे। बात करते हैं आगे तो इसमें सबसे पहले देखते हैं कि पद का नाम क्या है, assistant for the high court of Jharkhand, assistant पद के लिए है। पे लेवल सेवन है, ठीक है, सेवेंथ पी आर सी चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ, ठीक है। minimum qualification इसमें क्या है, तो minimum qualification और eligibility criteria में अगर आप देखेंगे कौन लोग से कौन लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे, तो ध्यान रखिएगा आप लोगों को ग्रेजुएट होना चाहिए, graduation और equivalent degree from recognized university और institution having knowledge of working on computer, computer में काम करने आना चाहिए और साथ ही साथ sound knowledge of typing on computer, और टाइपिंग भी आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। कंप्यूटर तो आना ही चाहिए, साथ ही टाइपिंग की भी आप लोगों को अच्छी सी जानकारी होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। आगे बात करते हैं तो ग्रेजुएट यदि हैं आप तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। यहाँ पे eligibility criteria में कुछ चीज़ें और भी लिखी हुई हैं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ टाइपिंग टेस्ट की बात करते हैं तो टाइपिंग टेस्ट में जानकारी दी गई है कि आपको बीस वर्ड प्रति मिनट, ठीक है, बीस वर्ड पर मिनट के स्पीड से आप लोगों को टाइप करना होगा, ठीक है। और जो लास्ट डेट है उससे पहले आपकी एलिजिबिलिटी मतलब आपका graduation कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो स्पोर्ट्स कोटा वगैरह की जानकारी जो है वो सबके लिए नहीं है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें वहीं अगर हम लोग बात करते हैं एज की, तो ध्यान रखिएगा एज, मिनिमम एज आप लोगों को 21 साल होना ही चाहिए। कब से? एक एक दो हज़ार चौबीस से। उसके बाद छूट की बात करते हैं कि उम्र में कितने वर्ष की छूट दी गई है, तो ध्यान रखिएगा जो भी अनरिजर्व्ड या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं वो 35 साल, ठीक है, 35 वर्ष तक ये फॉर्म भर पाएंगे। उसके बाद अगर हम लोग बात करें बी सी वन और बी सी टू पुरुष, ठीक है, पुरुष वर्ग के लिए बी सी वन और बी सी टू, तो पुरुष वर्ग 37 साल तक भर सकते हैं इस फॉर्म को। महिलाओं की बात करते हैं तो 38 वर्ष, महिलाओं में सभी महिलाएं शामिल हैं, ठीक है, unreserved, E W S, B C one और बी सी टू की जो महिलाएं हैं उनको 38 वर्ष का दिख है, ठीक है, मैक्सिमम एज उनका 38 वर्ष तक इस फॉर्म को भरा जा सकता है। वहीं बात करते हैं एस टी और एस सी के लिए, तो एस टी और एस सी महिला हो या फिर पुरुष हो 40 वर्ष तक, अगर एस टी या फिर एस सी हैं, ठीक है, तो ये 40 वर्ष तक इस फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे महिला हो या फिर पुरुष हो। अगर कोई महिला unreserved, E W S, B C one और बी सी टू से आती हैं तो फिर वो इस फॉर्म को 38 वर्ष मैक्सिमम एज के साथ भर पाएंगे, ठीक है, इतना क्लियर है। आगे बात करते हैं जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो स्टेट गवर्नमेंट के अनुसार लागू होगी, मतलब झारखंड राज्य सरकार द्वारा जो आरक्षण की नीति तैयार की गई है वही इसमें वैलिड होगी, ठीक है, झारखंड सरकार की ही रिजर्वेशन पॉलिसी इसमें वैलिड होगी। मतलब झारखंड सरकार से यदि आपका कोई रिजर्वेशन रिलेटेड सर्टिफिकेट, मतलब OBC, ST, SC का सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आप पूरी तरीके से आरक्षण के लिए पात्र हो जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं आगे, आगे यहाँ पे आपका जो रिटन टेस्ट होगा और जो पर्सनैलिटी टेस्ट या फिर वाइवा टेस्ट होगा, ठीक है, उस टेस्ट के आधार पर आपका जो मेरिट लिस्ट है वो तैयार किया जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में, तो यहाँ पे देखते हैं, हाँ देखिए यहाँ पे क्या क्या ज़रूरत पड़ेगा आपको डॉक्यूमेंट जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उसको अपलोड करने के लिए। तो ध्यान रखिएगा फोटो और सिग्नेचर तो ये तो सभी में लगता है, तो इसमें भी लगेगा। उसके बाद बात करते हैं आप लोगों को एक date of birth, date of birth proof करने वाला सर्टिफिकेट जो जनरली टेंथ का, ठीक है, टेंथ का आप दे सकते हैं, जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है वो, या फिर मार्कशीट में भी डेट ऑफ बर्थ मेंशन रहता है, तो जो भी देना चाहे आप दे सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को ग्रेजुएशन का एक ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ठीक है, देना पड़ेगा, ग्रेजुएशन का ओरिजिनल सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ठीक है। बात करते हैं आगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं आगे जो D C A, D C A या फिर diploma in computer application, ठीक है, या फिर DCA Plus, इसका मिनिमम छः मंथ का, सर्टिफिकेट, ठीक है ना, आप लोगों को अपलोड करना होगा छः मिनिमम छः मंथ का। यदि आपने डीसीए कोर्स किया है तो उसका सर्टिफिकेट अपलोड करना ही होगा, ये मस्ट है। उसके बाद बात करते हैं आगे, तो आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। फिर बात करते हैं कास्ट सर्टिफिकेट भी आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पे नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट नहीं बोला गया है, क्या बोला गया है, कास्ट सर्टिफिकेट बोला गया है। Scan copy of caste certificate issued by district magistrate, deputy commissioner, sub divisional officer, district और सब डिवीजन इन प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट, ठीक है, ध्यान रखिएगा। मतलब कि यहाँ पे डीसी या फिर एसडीओ, ठीक है, इससे बना हुआ ही आप लोगों को सर्टिफिकेट चाहिए होगा, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं, अगर आपका सीओ से भी बना हुआ है सर्टिफिकेट तो भी चलेगा, लेकिन ये जो सर्टिफिकेट ये पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मतलब कि अगर आपके पास पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस से पहले का सर्टिफिकेट है तो वो कम से कम डीसी या एसडीओ से चाहिए, या फिर पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का सर्टिफिकेट है तो वो सीओ से भी आपका चलेगा, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। बात करते हैं आगे ई डब्ल्यू एस वाले, ई डब्ल्यू एस वाले को स्टेट गवर्नमेंट के फॉर्मेट में ही सर्टिफिकेट बनवा के देना पड़ेगा, तो ही उन्हें रिजर्वेशन मिल पाएगा। बात करते हैं आगे हम लोग, तो ये तो साइज वगैरह है, ये सब नॉर्मली सभी को पता होता है। फीस की बात करते हैं तो पाँच सौ रुपये इसका फीस रखा गया है। पाँच सौ रुपये किसके लिए, unreserved, E W S, B C one और बी सी टू कैटेगरी के लिए। वहीं बात करते हैं एस टी और एस सी के लिए, तो एस टी एस सी के लिए एक सौ पच्चीस रुपये, ठीक है, फ़ी रखा गया है एक सौ पच्चीस रुपये। और बात करते हैं तो पेमेंट गेटवे का जानकारी आप सबको रहता ही है, वो ऑटोमेटिकली अपने आप हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं थोड़ा हम लोग एग्जाम के बारे में। एग्जाम के बारे में हम लोग बात करते हैं तो एग्जाम देखिए, सबसे पहले तो आपका written टेस्ट होगा जो नब्बे नंबर का होगा, ठीक है। टोटल इसमें दो घंटे आप लोगों को दिए जाएंगे, ठीक है, टोटल इसमें आप लोगों को दो घंटे दिए जाएंगे। और बात करते हैं qualifying marks कितना होगा, तो U R, E W S, B C one और बी सी टू के लिए मिनिमम चालीस प्रतिशत, एस टी एस सी के लिए तीस प्रतिशत, ये मिनिमम qualifying मार्क है। कट ऑफ काफ़ी हाई जाता है, पचपन सीट है तो ऑब्वियस सी बात है कट ऑफ तो हाई जाएगा ही, ठीक है। कंप्यूटर स्किल टेस्ट qualifying है, पाँच मिनट का टेस्ट होगा, हंड्रेड वर्ड, ठीक है, हंड्रेड वर्ड आप लोगों को टाइप करना है, मतलब बीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से टोटल पाँच मिनट तो कितने हो गए, सौ वर्ड्स, ठीक है। उसके बाद जो वाइवा टेस्ट होगा वो पंद्रह नंबर का होगा और इसमें five marks for all categories, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो तीन आपका written टेस्ट का मार्क्स जुड़ेगा और वाइवा का मार्क्स जुड़ेगा, ठीक है। और कंप्यूटर स्किल टेस्ट ये qualifying नेचर का होगा, ये चीज़ ध्यान रखना है। तो इसमें मेन चीज़ क्या है, written टेस्ट है, क्योंकि ये तो पंद्रह ही मार्क्स का हो रहा है। पंद्रह मार्क्स में अगर आप फिफ्टी परसेंट भी मार्क्स लाते हैं तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वाइवा में जल्दी मार्क्स मिलता नहीं है और ये नब्बे मार्क्स ही जो है वो महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो written टेस्ट में जिसका बहुत अच्छा नंबर आएगा उसी का सिलेक्शन होगा, ये चीज़ जान लीजिए। सिलेबस की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो सिलेबस है रिटन एग्जाम का उसको तीन फेज में बांटा गया है, तीन ग्रुप में बांटा गया है। ग्रुप वन जो है उसमें आप लोगों को जनरल इंग्लिश मिलेगा, ठीक है ना, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन भी होगा, इंग्लिश ग्रामर होगा और इंग्लिश वर्ड पावर होगा, ठीक है, इंग्लिश वर्ड पावर होगा। और एक एसे लिखना पड़ेगा दस मार्क्स का, एसे भी लिखना पड़ेगा इंग्लिश में ही। उसके बाद ग्रुप टू की बात करते हैं तो ग्रुप टू में आपको ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज पूछा जाएगा जो तीस नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है, ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज। और ग्रुप थ्री की बात करते हैं तो ग्रुप थ्री में आप लोगों को तीस नंबर का मैथ और रीजनिंग, ठीक है, मैथ और रीजनिंग, ठीक है। और ये मैट्रिक स्टैंडर्ड बोल दिया गया है, mathematical test of matric level, ठीक है, लेकिन ये मैट्रिक लेवल नहीं होता है, ठीक है ना। एक बार मैं इसका एग्जाम दे चुका हूँ इसलिए मुझे अच्छे से पता है, मैट्रिक लेवल का नहीं होता है, स्टैंडर्ड काफ़ी हाई होता है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और ऐसा नॉर्मल पेपर नहीं होता है, बहुत ही अलग टाइप का इसका क्वेश्चन पेपर सेट होता है। तो फिर क्योंकि ओबियस सी बात है कट ऑफ इसमें हाई जाता है ना, तो इसीलिए क्वेश्चन पेपर का लेवल जो है वो अच्छा खासा सेट किया जाता है ताकि लोग बहुत ज़्यादा स्कोर ना कर सके, ठीक है। तो फिर इसका पी वाई क्यू क्वेश्चन भी, ठीक है ना, नेट में वगैरह मिल जाएगा, मेरे पास मैं देखूंगा, अगर हो जाएगा तो मैं डाल दूंगा। इसका एक बार पहले भी नोटिफिकेशन आया था, आई थिंक दो हज़ार अठारह या उन्नीस में आया था, मैं भी क्लियर नहीं हूँ। बात करता हूँ आगे कंप्यूटर स्किल टेस्ट के बारे में बात करता हूँ। तो कंप्यूटर स्किल टेस्ट जो नॉर्मली होता है टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है, जिसमें बीस वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से आपको टाइप करना है। ये कोई भी टाइप कर सकता है जो भी एग्जाम का तैयारी कर रहा है, एसएससी वगैरह का भी तो लोग तैयारी करते हैं तो टाइपिंग का प्रैक्टिस आजकल करते ही हैं, क्योंकि एसएससी में भी टाइपिंग कंपलसरी कर दिया गया है, ठीक है। तो यही था ये जो नोटिफिकेशन था उसे जुड़ी हुई जानकारी। यदि आपको कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट में कर सकते हैं, मैं आगे आने वाले वीडियोस में उनको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलिए विदा लेता हूँ आज, ठीक है, मिलता हूँ अगले दिन किसी और वीडियो में। धन्यवाद।